नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Verma Tech यूट्यूब चैनल में। आज के स्टूडियो में दोस्तों बात करने आए हैं, यहाँ पे जो ज्वाइन indian army का फॉर्म भराना चालू हो गया है। तो यहाँ पे दोस्तों बहुत सारे स्टूडेंट भाई लोग को education qualification है उसको भरने में प्रॉब्लम आ रहा है। और यहाँ पे दोस्तों बहुत सारा हो रहा है कि कभी आप लोग पूरा फॉर्म भर दे रहे हैं लेकिन वहाँ पे जाके आप लोग को मतलब प्रॉब्लम आ जा रहा है, उसके कारण रुक जा रहे हैं। तो आज के इस वीडियो में दोस्तों हम आप लोग को कंप्लीट स्टेप बाय स्टेप बतलाएंगे कैसे आप लोग को education qualification है उसको पहले समझना है कि कौन सा मतलब कि कितना सब्जेक्ट है तो कौन सा फॉर्म के लिए आप लोग अप्लाई करेंगे। इसी के बारे में दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आप लोगों को कंप्लीट जानकारी देंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा ताकि इसी प्रकार का अपडेट आप लोग को आगे भी मिलता रहे। यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं ज्वाइन indian army के ऑफिशियल वेबसाइट पे आ गए हैं। यहाँ पे दोस्तों देखिए बहुत सारे स्टूडेंट भाई लोग क्या कर रहे हैं कि फॉर्म तो पूरा भर दे रहे हैं, रजिस्ट्रेशन कर दे रहे हैं और एक दो स्टेप आगे फॉर्म भर के कर रहे हैं, और जहाँ पे education qualification मांगता है वहाँ पे जा रहे हैं तो वहाँ पे क्या हो रहा है कि आप लोग एलिजिबल मतलब कुछ और के लिए हैं, भर दे रहे हैं कुछ और, जिसके कारण प्रॉब्लम आ जा रहा है और आप लोगों को मतलब पूरा भरा हुआ फॉर्म बेकार हो जा रहा है। तो आज के इस वीडियो में दोस्तों education qualification हम अच्छी तरीका से आप लोग को समझा देते हैं कि मतलब कि कौन सा वैकेंसी के लिए आप लोग को कितना education qualification होना चाहिए, क्या क्या एलिजिबिलिटी होना चाहिए, सब चीज़ दोस्तों आज की इस वीडियो में दोस्तों हम आप लोग को बतलाने वाले हैं। तो यहाँ पे दोस्तों देखिए सबसे पहले यहाँ पे ऑफिशियल वेबसाइट पे आ गए हैं। यहाँ पे अग्निपथ पे जाके रैली नोटिफिकेशन पर क्लिक कर लीजिएगा। तो क्लिक करने के बाद दोस्तों नीचे इस प्रकार से खुलेगा। तो आप लोग कोई भी एक पीडीएफ को यहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा। डाउनलोड करने के बाद खुलेगा तो यहाँ पे दोस्तों कुछ इस प्रकार से आप लोगों के सामने पीडीएफ है जो खुलेगा। अब यहाँ पे दोस्तों देखिए यहाँ पे जो टोटल मतलब वैकेंसी है वो चार प्रकार के, जो कि दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं। सबसे पहले है अग्निवीर जनरल ड्यूटी, और यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं एक टेक्निकल का है, और यहाँ पे दोस्तों नीचे आइएगा तो एक क्लर्क स्टोर कीपर है, और यहाँ पे दोस्तों नीचे आइएगा तो एक ट्रेडमैन है। तो यहाँ पे दोस्तों आप लोग को हर एक चीज़ का यहाँ पे सब एलिजिबिलिटी दी हुई है कि क्या क्या आप लोग को एलिजिबिलिटी होना चाहिए। सबसे ज़्यादा दोस्तों यहाँ पे क्या हो रहा है कि education qualification में दिक्कत आ रहा है, तो उसी के बारे में दोस्तों हम पहले समझेंगे। पहले दोस्तों हम शुरुआत करते हैं पहला नंबर से, जो कि अग्निवीर जनरल ड्यूटी है। उसमें दोस्तों आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि एज कितना मांग रहा है, तो साढ़े सत्रह से तेईस साल के बीच में आप लोग का जो एज है वो होना चाहिए। और यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं मतलब कि डेट ऑफ बर्थ बताया हुआ है कि कितना से कितना के बीच में होना चाहिए यहाँ पे। और यहाँ पे दोस्तों हाइट देख रहे हैं सेंटीमीटर में मांग रहा है, एक उनहत्तर होना चाहिए, इससे ऊपर होना चाहिए, इससे नीचे होगा तो आप लोग को यहाँ पे नहीं होगा। यहाँ पे देख सकते हैं मिनिमम फिजिकल लिखा हुआ है, मतलब कि एक सौ उनहत्तर से कम सेंटीमीटर से कम हाइट नहीं होना चाहिए। और यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं वेट भी बता रहा है कि वेट केजी में है कि पचास केजी कम से कम आप लोग का जो वेट है वो होना चाहिए। अब यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं चेस्ट का सेंटीमीटर भी बता रहा है कि सतहत्तर होना चाहिए सेंटीमीटर, आप प्लस फाइव मतलब कि वो होता है फुलाने पे उस पर पाँच बढ़ना चाहिए। इस प्रकार से यहाँ पे दोस्तों आप लोग को बताया जा रहा है। अब पहले दोस्तों हम education qualification की बात करते हैं, ये सबसे ज़्यादा मेन टॉपिक है। तो यहाँ पे दोस्तों देखिए जो जनरल ड्यूटी जीडी के लिए जो फॉर्म है अग्निवीर का, उसमें दोस्तों आप लोग देख सकते हैं लिखा हुआ है class tenth matric pass with पैंतालीस परसेंट।
मार्क्स, मतलब कि 45% मार्क्स से आप लोग को ऊपर होना चाहिए, 45% मार्क्स होना चाहिए। लेकिन दोस्तों यहाँ पे एक और कैटेगरी है, देख सकते हैं, एंड 33% ईच सब्जेक्ट, मतलब कि 33 33 नंबर हर एक सब्जेक्ट में रहना चाहिए या इससे ऊपर रहना चाहिए। अगर इससे नीचे आप लोग का है तो आप लोग इस फॉर्म के लिए एलिजिबल नहीं है, क्योंकि यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं बताया हुआ है कि 45% एंड 33% इन ईच सब्जेक्ट लिखे हुए हैं, मतलब कि हर एक सब्जेक्ट में आप लोग को 33% से ऊपर मार्क्स होना चाहिए, तब ही इस फॉर्म को आप लोग भर सकते हैं। अब यहाँ पे दोस्तों सेकंड वाले ऑप्शन पे चल जाते हैं। यहाँ पे जो अग्निवीर टेक्निकल का फॉर्म है उस पर दोस्तों अब बात कर लेते हैं। उसका भी दोस्तों देख सकते हैं एज वगैरह यहाँ पे बताया हुआ है, ये आप लोग देख लीजिएगा। ये दोस्तों अधिकतर में सब सेम ही है, इसमें कुछ ज़्यादा नहीं है। education qualification है वो दोस्तों सब में अलग अलग वेरी है। तो यहाँ पे दोस्तों देख लेते हैं जो टेक्निकल का फॉर्म है, यहाँ पे दूसरा नंबर जो फॉर्म है उसके बारे में यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं मांग रहा है plus two intermediate exam pass with science with physics chemistry math, यानी कि जो इंटरमीडिएट का एग्जाम है वो पास होना चाहिए, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ होना चाहिए उसमें। एंड इंग्लिश में क्या होना चाहिए दोस्तों कि यहाँ पे देख सकते हैं जो आपका मार्क्स है वो 50% होना चाहिए या उससे ऊपर होना चाहिए, and 40% marks in each subject, मतलब कि दोस्तों देखिए प्लस टू पास होना चाहिए फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ से, यानी कि साइंस स्ट्रीम से आप लोग को पास होना है टेक्निकल का फॉर्म भरने के लिए। अब प्लस में दोस्तों आप लोग का इंग्लिश का सब्जेक्ट है उसमें कम से कम 50% मार्क्स होना ही चाहिए, तब ही आप लोग एलिजिबल होंगे। एंड यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं कि यहाँ पे aggregate and 40% marks in each subject, and जो बाकी मतलब कि इंग्लिश के अलावा है उसमें दोस्तों जितना भी सब्जेक्ट है उसमें सब में 40 नंबर से ऊपर होना चाहिए, तभी दोस्तों आप लोग इसके लिए एलिजिबल हैं। या दोस्तों अगर आप लोग इसमें एलिजिबल नहीं है तो यहाँ पे और करके एक और ऑप्शन है कि plus two intermediate exam pass in science with physics chemistry math and English form any recognise state board. यहाँ से दोस्तों बताया जा रहा है कि आप लोगों को प्लस टू पास होना चाहिए फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ में एंड इंग्लिश में। और यहाँ पे दोस्तों बताया जा रहा है कि मतलब कि फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ आप लोग को पास होना चाहिए एंड इंग्लिश। और दोस्तों यहाँ पे आप लोगों के पास होना चाहिए, देख सकते हैं कि आईटीआई का कोर्स मिनिमम, मतलब कि मिनिमम देख सकते हैं 1 year is required field with the मतलब कि N S Q F level 4 और एबोव, मतलब कि दोस्तों यहाँ पे आईटीआई का मतलब कि होना चाहिए। अगर आप लोग के ऊपर वाला क्राइटेरिया को पूरा नहीं करते हैं तो इसमें दोस्तों प्लस टू के साथ आप लोग का आईटीआई होना चाहिए, तब ही दोस्तों आप लोग ये टेक्निकल के फॉर्म के लिए एलिजिबल हैं। अब चलिए दोस्तों नीचे वाला फॉर्म के लिए बात कर लेते हैं, जो अग्निवीर का क्लर्क स्टोर कीपर टेक्निकल है, ये फॉर्म के बारे में बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं एज वगैरह सब सेम ही है। अब इसमें दोस्तों education qualification देख लेते हैं। तो यहाँ पे बताया गया है कि plus two intermediate exam pass in any recognise arts commerce science. यहाँ पे बताया गया है कि प्लस टू पास होना चाहिए, उसमें आर्ट्स कॉमर्स साइंस कुछ भी से भी है तो चलेगा, यहाँ पे बताया गया है। साठ मार्क्स एग्रीएट मतलब कि 60 परसेंट से मार्क्स होना चाहिए। एंड यहाँ पे देख सकते हैं minimum percent marks in each subject, मतलब कि 60 परसेंट से ऊपर टोटल मार्क्स होना चाहिए। और यहाँ पे जो मिनिमम मार्क्स है, मतलब हर एक सब्जेक्ट वाइज मार्क्स है, वो यहाँ पे 50 यानी कि 50 नंबर से ऊपर होना चाहिए, 50 नंबर होना चाहिए, तभी दोस्तों आप लोग इस फॉर्म को भर सकते हैं। और यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं बताया गया scoring 50 percent in English and math है अकाउंट बुक। यहाँ पे दोस्तों ये यहाँ कॉमर्स के लिए है कि 50 परसेंट होना चाहिए इंग्लिश में, एंड यहाँ पे जो मैथ वगैरह है अकाउंट के लिए ये होना चाहिए। अब दोस्तों बात कर लेते हैं यहाँ पे जो ट्रेडमैन है, ये दोस्तों दोनों फॉर्म एक ही है ट्रेडमैन। यहाँ पे देख सकते हैं दो बार फॉर्म लिखा हुआ है, एक दिए हुए टेंथ पास पर, एक एट मतलब एट क्लास पास पे। तो यहाँ पे दोस्तों दोनों का हम बता देते हैं साथ में ही। यहाँ पे ऊपर वाला आप लोग को समझ में आ गया होगा। अब दोस्तों सबसे लास्ट जो फॉर्म है ट्रेडमैन का, इसके बारे में दोस्तों बात कर लेते हैं। देखिए ये दो प्रकार का है, मतलब कि टेंथ पास पे है और एट पास पे है। तो टेंथ पास वाला पे क्या है कि यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं क्लास टेंथ सिंपली पास, मतलब सिंपल सा पास होना चाहिए क्लास टेंथ। और यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं no stipulation in aggregate percentage but should have score thirty three percent in each subject. यहाँ पे बताया गया है कि कोई मतलब मिनिमम टोटल मार्क्स नहीं रखा गया है। या यहाँ पे दोस्तों आप लोग को करना क्या है कि तैंतीस परसेंट से ऊपर हर एक सब्जेक्ट में मार्क्स होगा तभी ही आप लोग इस फॉर्म को भर सकते हैं। यहाँ से अगर तैंतीस परसेंट से एक भी नंबर किसी भी सब्जेक्ट में कम है तो आप लोग नहीं फॉर्म को भर सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं बताया गया है कि क्लास टेंथ पे भरना चाहते हैं ट्रेडमैन वाला, तो इसमें दोस्तों आप लोग को जो टोटल मार्क्स है उसका क्राइटेरिया नहीं दिया गया है, सिर्फ यहाँ पे बताया गया है कि हर एक सब्जेक्ट में तैंतीस नंबर से ऊपर होना चाहिए तभी ही आप लोग इस फॉर्म को भर सकते हैं। अब यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं एट पास वाला यही फॉर्म है सेम, तो इसमें भी दोस्तों देख सकते हैं आठवीं क्लास पास होना चाहिए आप लोग को, और no stipulation aggregate percentage but should be score thirty three percent in each marks, मतलब इसमें भी बताया गया है कि थर्टी थ्री परसेंट आप लोगों को मिनिमम मार्क्स होना चाहिए हर एक सब्जेक्ट में, तभी ही आप लोग फॉर्म को भर सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों ये दोनों फॉर्म एक ही था, ये टेंथ पर है और ये एट पर है। यहाँ पे दोस्तों टेंथ वाला फॉर्म में यही है कि आप लोग को हर एक सब्जेक्ट में थर्टी थ्री परसेंट से ऊपर होना चाहिए तभी ही, मतलब टोटल मार्क्स का यहाँ पे झमेला नहीं है, सिर्फ यहाँ हर एक सब्जेक्ट में आप लोग को थर्टी थ्री नंबर से ऊपर होना चाहिए, थर्टी थ्री नंबर होना चाहिए। तो चलिए दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को वीडियो समझ में आया होगा। हम दोस्तों अपने तरफ से पूरा कोशिश किए हैं कि आप लोग को जो वीडियो है वो पूरी तरीके से समझ में आए। बहुत ही दोस्तों आसान और सिंपल भाषा में समझाने का कोशिश किए हैं। अगर दोस्तों फिर भी आप लोगों को कुछ भी डाउट है तो comment बॉक्स में comment करके पूछ लीजिएगा, हम वहाँ से आप लोग को हंड्रेड परसेंट रिप्लाई देंगे। तो चलिए दोस्तों उम्मीद करते हैं आप लोग को वीडियो पसंद पड़ा होगा। अगर आप लोग को वीडियो पसंद पड़ा है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि इसी प्रकार का वीडियो आप लोग को आगे भी मिलता रहे। चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।